आज जार्खन को 35,000 करोड रुपिये से अधिक की योजनाओं का उपहार मिला है मैं अपने किसान भाईयों को, मेरे आदिवासी समाज के लोगों को और जार्खन की जनता को इन योजनाओं के लिए बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ साथियों, आज यहाँ सिंद्री उर्वरत कारखाने का लोकारपन किया गया है मैंने संकल्प लिया था कि सिंद्री के इस खाथ कारखाने को जरूर शुरू करवाऊंगा यह मोदी की गारंटी थी और आज यह गारंटी पुरी हुई है मैं 2018 में इस फर्टिलाइजर प्लांट का सिलान्यास करने आया था आज सिर्फ सिंद्री कारखेने की ही शुरूरात नहीं हुई है बलकि मेरे देश के मेरे जारखन के नवजवानों के लिए रोजगार के हजारों नए अवसरों की शुरूरात हुई है इत्खाद कारखाने के लोकारपन के साथ ही आज भारत ने आत्मनिर भरता की और भी एक बड़ा कदम उठाया है हर वर्ष भारत में करीब करीब तीन सो साथ लाख मैट्रिक्टन यूरिया की जरूरत होती है 2014 में जब हमारी सरकार बनी तो समय देश में दो सो पचीस लाख मैट्रिक्टन यूरिया का ही उत्पादन होता था इस बड़े गैप को भरने के लिए भारत में बड़ी मात्रा में यूरिया का आयात करना पड़ता था इसलिए हमने संकल्प लिया कि देश को यूरिया के मामले में आत्म निर्फर बनाएंगे हमारी सरकार के प्रयासों से बीते दस वर्सों में यूरिया का उत्पादन बढ़कर तीन सो दस लाक मैट्रिक टन हो गया है बीते दस वर्सों में हमारी सरकार ने रामा गुन्डम, गोरकपूर, बरोवनी, इन फर्टिलाइजर प्रांट फिरिशे दुबारा शुरू करवाये अब आज इसमें सिंद्री का नाम भी जुड़ गया है ताल्चेर फर्टिलाइजर प्रांट भी अकले एक देट साल में शुरू होने जा रहा है और मुझे पक्का भरोसा है, देश की जनता पर भरोसा है, कि उसके उद्धारन के लिए भी मैं जरूर पहुचूंगा इन पांचों प्लांट से भारत साथ लाख मेट्रिकन से भी जादा यूरिया का उत्पादन कर पाएगा यानि भारत तेजी से यूरिया के मामले में आत्मंदिर पर होने की तरफ बढ़ रहा है इससे न सिर्फ विदेशी मुद्रा की बचत होगी बलकि वो पैसा किसानों के हीत में खर्च होका साथियों आज का दिन जारखेंड में रेल करांती का एक नया अध्याय भी लिख रहा है नई रेल्वे लाइन की सुरुवात से लेकर मोजुदा रेल्वे लाइन के दोहरी करण और कई अन्य प्रोजेक्स आज यहां शुरू हुए है दनबाज चंद्रफुरा रेल लाइन का सिलान्यास होने के इन खेत्रों में भूमिगत आग से सुरुक्षित एक नया रूट उपलब्द होगा इसके अलावा देवघर डिबुरगर ट्रेन के शुरू होने से बाबा बैजनात का मंदिर और माता कामाख्या की शक्तिपिट एक साथ जुड़ जाएंगे कुछ दिन पहले ही मैंने वारणसी मैं वारणसी कौलकता राची एक्सप्रेस में की आधार सिला रखी है एक्सप्रेस में चत्रा, हजारीबाद, रामगर्ड और बोकारो समेट पूरे जार्खन में आने जाने की स्पीर को कई गुना बढ़ाने वाला है इसके अलाबा, हमारे किसान भाई बहनों को, चाहे फसल की बात हो, हमारे ख़दानों में कोईले की बात हो, हमारे कारशानों में सिमेंट जैसे उत्पाद हो ये पुर्वी भारत से देश के हर कौने में भेजने में बड़ी सहुलियत भी होने वाली है इन प्रोजेक्ट से जारखन की रीजिनल कनेक्टिविटी और बहतर होगी यहां के आर्थिक विकास को गती मिलेगी साथियों, बीते दस वर्सों में हमने जनजातिय समाच गरीबों, युवाओं और महिलाओं को अपनी सरवोच्च प्रात्विक्ता बनाकर जारखन के लिए काम किया है साथियों, हमें 2047 से पहले अपने देश को विक्षिद बनाना है आज भारत दुनिया की सबसे तेजी से आगे बढ़ती अर्थ ववस्ता वाले देशों में है आपने देखा होगा, कल ही अर्थ ववस्ता के जो आंकड़े आये हैं वो बहुती उत्सा भरने वाले हैं भारत ने सारे अनुमानों से और बहतर प्रदर्शन करते हुए अक्तूबर से दिसंबर के क्वार्टर में 8.4 परसंट, 8.4 प्रतिशत की विकासदर हासिल करके दिखाई हैं ये दिखाता है कि भारत का सामर्थ कितनी तेजी से बढ़ रहा है इसी गती से आगे बढ़ते हुए ही हमारा देश विक्षित बनेगा और विक्षित भारत के लिए जारखंड को भी विक्षित बनाना उतना ही जरूरी है केंद्र सरकार इस दिशा में हर तरख से जारखंड को सहयोग कर रही है मुझे विश्वात है कि भगवान बिर्शामुंडा की हधर्ती दिख्सित भारत के संकल्पों की उर्जा शक्ति बनेगी साथियों यहां मैं अपनी बात बहुत कम सब्दों में रख करके आपका धन्यवाद करके अब जाओंगा धन्यवाद तो वहां मैदान भी जरक खुला होगा माहोल भी बड़ा गर्मा गरम होगा सपने भी मजबूत होंगे संकल्प भी तगड़े होंगे और इसलिए मैं जल्द से जल आजे गंटे के भीतर फीतर दन्वाद जा करके वहां से जारखन को और देश को अनेक और बाते भी बताऊंगा एक बार फिर आज की सभी योजना के लिए आप सभी को धेर सारी सुबकामना है बहुत बहुत धन्यवाद जोहार आपके आशिर वश्रू के लिए शुक्कामना के लिए बहुत बहुत धन्यवाद माननिय प्रधान मंत्री जी जोरदा तालियों बुझाए दोनों हाथ उपर उठाकर जोरदा तालियों के साथ बहुत बहुत धन्यवाद माननिय प्रधान मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का बहुत धन्यवाद आभार आज के इस अवसर पर सिंद्रे में आयोजेतिस कारिक्रम के माधियम से विभिन्ने योजनाओं के स्वगातों के लिए बहुत बहुत पुना हमारी ओर से आपको धन्यवाद जोहार है और साथी साथ धन्यवाद हमारे सभी विशिष्ट अतिति गण प्लका मेंगा हमार चलका में स्वगाद सरुम और से सकते हैं